कोरोना वारिस के चलते मेंटल हेल्थ पर चर्चा बढ़ गई है जिस तरह से फिजिकल हेल्थ को स्वस्थ रखना ज़रूरी है उसी तरह से मेंटल हेल्थ पर भी ध्यान देना ज़रूरी है और इसे सही रखने के लिए आपको छोटे-छोटे स्टेप्स ले सकते हैं आज की समय में तनाव होना आम बात है लेकिन इसके चलते हम फिजिकली और मेंटली बीमार हो जाते हैं इन सब चीजों से बचने के लिए आपको तनाव को दूर करना चाहिए कुछ सिंपल स्टेप से आप तनाव को दूर कर सकते हैं नियमित रूप से वयाम करना, खेलना, टहलना इन सब चीजों में शामिल है ऐसा माना जाता है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ दिमाग रहता है स्वस्थ शरीर रखने के लिए आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना चाहिए इसके लिए आप हेल्दी भोजन का सेवन करें और खूप पानी पिएं इसके अलावा एक्सिसाइज करें और पूरी नीन लें धुम्रपान और एलकोहॉल से दूरी बना कर रखें हम सबके फोन में कई सारे एप्स हैं जो हमें अपने फोन में बिजी रखते हैं साथ ही यहां यह भी बता दें कि जो भी हम इंटरनेट पर देखते हैं उसका असर हमारे मूट पर भी पड़ता है इसलिए डिजिटल डिटॉक्स करना भी ज़रूरी है हो सके तो दिन के कुछ वक्त इन एप्स को डिसिबल कर दें ताकि पल-पल के नोटिफिकेशन से आप डिस्टरब न हो अपने आपको टाइम दें और कुछ ऐसा करें जिसके लिए आपको इन इलेक्ट्रोनिक डिवाइजिस जैसे फोन, कॉम्प्यूटर, टेलिविजिन की ज़रूरत ना पड़े जब आप ज़ादा परिशान महसूस करते हैं, तो कभी-कभी दूसरों की मदद लेना भी ज़रूरी है आप बिना संकोच किये मदद लें और अपनी परिवार को या अपनी दोस्तों से अपनी परिशानी को लेकर डिसकुशन करें उसे शेयर करें, इसे काफी हद तक हमारी परिशानी कम हो जाती है और मानसिक रूप से आप हलका महसूस कर सकते हैं मेंटल हेल्थ को सही रखना बहुत ज़रूरी है, तो अगर आप सही महसूस नहीं करतें, तो एक एक्सपोर्ट की मदद ज़रूर लें कर दो एक्सपोर्ट की महसूस नहीं करते हैं